Hello friends, welcome to my channel Dimplevlogz. तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। जल्दी से इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दो। लाइक करने के बाद भर भर के कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना।
देखिए जी, वीडियो जो है वॉइस ओवर ज़रूर से है क्योंकि आप लोग भी बिज़ी हो, मैं भी थोड़ा बिज़ी हूँ। आप लोगों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि वीडियो बहुत ही मस्त होने वाला है, सो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करें, वीडियो को फुल वॉच कर लें, है ना जी। तो चलिए, चाहे फिर वो बिंदु का डांस हो जहाँ फिर हेलन का, देखिए मदर इंडिया का डांस जो है वो डांस तो मस्त होने वाला है, लेकिन हमारा वीडियो क्यों मस्त है आज का। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के वीडियो की ओर, एपिसोड की ओर। तो यहाँ पर सबसे पहले तो बात करेंगे झूठी के ऊपर, फिर गुलाब सिंह के ऊपर। दहेज के लोभियों ने दहेज की स्टार्टिंग कर ली है और ऐसा क्यों हुआ, वो चीज़ें क्यों ज़रूरी थी इन लोगों के लिए, अच्छा वो मैं आपको बताना चाहूँगी। सबसे पहले तो ये भी बताना चाहूँगी कि पुत्तन ने रखा है करवा चौथ का व्रत। तो मैं आप लोगों को 110% श्योर हूँ कि पुत्तन ने एक बार भी स्किप नहीं किया है व्रत, क्योंकि प्रेगनेंसी में भी उसने व्रत रखा था। अगर वो नन्नू के पास जाना चाहती है, उसके दिल की कोई भी मंशा है कि हाँ मुझे अपना घर बसाना है, मैं शादी भी सेकंड नहीं करूँगी, 2nd marriage का मैं सोच भी नहीं सकती, तो वो ये वाला व्रत भी वो ज़रूर से ही रखेगी। और लास्ट टाइम भी उसने रखा ही था, लेकिन वीडियो में बिल्कुल भी वो किसी के साथ शेयर नहीं करेगी कि उसने जो है व्रत रखा है, लेकिन वो रखेगी। यहाँ पर मैं उसकी श्योरिटी इसलिए ले रही हूँ क्योंकि पुत्तन जो है वो झूठी जैसी नहीं है। अगर झूठी को बहुत लगाव है, लेकिन यहाँ पर पुत्तन को ये चीज़ें भी बहुत क्लियरली पता है, क्योंकि पुत्तन भी कभी ना कभी दिखाती है थोड़ा बहुत ही कि वो भगवान की पूजा करती है, लेकिन वो करती है, ठीक है। और ये चलिए नहाती नहीं है, वो चीज़ें अलग हैं, जब भी नहाती है उस दिन तो दिल खोल के भगवान की पूजा कर ही लेती है ना। और उसको ये चीज़ जो है वो अच्छे से पता है कि अगर एक बार व्रत छोड़ दिया तो दोबारा से वो नहीं रख सकती है ना, इसलिए तो उसने जो है व्रत अपने कंटिन्यू रखे हुए हैं, ओके। क्योंकि व्रत जो है सबसे पहले तो एबी के लिए रखा था। अब यहाँ पर मुझे क्यों हंसी आ रही है, छोड़िए उस बात को। तो व्रत तो सबसे पहले तो एबी के लिए रखा था, लेकिन वो व्रत वहाँ से स्टार्ट हो चुके थे। उसके बाद फिर नन्नू के लिए रखा सेकंड व्रत उसने, है ना। तो वो जब से व्रत जो है वो कंटिन्यू ही है करवा चौथ के। तो यहाँ पर मैं अब आगे बात करते हैं झूठी के ऊपर। झूठी को लग चुकी है शगनों की मेहंदी, झूठी को मेहंदी लग चुकी है, हाथों की मेहंदी बहुत अच्छी रच गई है, ठीक है। अब सासू माँ जो है उसको ऑलरेडी ही बहुत ही प्यार करती हैं, चाहे ये सासू माँ के साथ अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ मक्कारी करती है, लेकिन फिर भी इसकी मदर जो है, मदर इन लॉ बहुत ही प्यार करती है। लेकिन झूठी का कहना है कि जब मेहंदी हाथों पे बहुत रच जाती है ना, तो वो पिया का प्यार बोलता है। भैया हमने तो आज तक सासू माँ का प्यार सुना है, ये पिया का प्यार भी बोलता है, तो वो कब प्यार बोलता है भाई? वो तो लगता है मतलब कि कैप्चर ही नहीं कर पाती है पिया का प्यार। हे भगवान, यहाँ तो झूठी को हमेशा से हम लोगों ने अकेले ही देखा है ना।
अब शगुनों की मेहंदी लगी है, अब कौन सा शगुन इसके लिए आने वाला है। जहाँ पर तो मैंने देखा है कि कमरे का भी मेकओवर होने वाला है। अब बेड जो आ गया है ना, अच्छा मैं आप लोगों के साथ ना बहुत ही इंटरेस्टिंग वाली कुछ बातें शेयर करने वाली हूँ, ज़रूर से सुन लेना आप लोग, क्योंकि गुलाब सिंह जो है ना ट्रायल ट्रायल खेल रहा है, उसके ऊपर मैं बात करूंगी। ओके जी, तो यहाँ पर यही बता रही हूँ कि झूठी ने कभी भी मोटू बिटिया का प्यार नहीं दिखाया और मोटू बिटिया ने कभी भी ऑन कैमरा इसको प्यार नहीं जताया। स्टार्टिंग के दिनों में जताया था प्यार, जब जब नया नया चैनल जो है वो स्टार्ट हुआ था उस समय, है ना, जब जब उसको पैसे की ज़रूरत पड़ी है उस समय। लेकिन एक्चुअली में मोटू के तोंद निकलने की भी वजह यही है कि मोटू खाओ पियो ऐश करो मित्रों, उसमें बिलीव करता है और मोटू बाहर का ही खाना जो है वो पसंद करता है, है ना। ठीक है, कभी कभार लगता है ना कि आज जो है पेट को थोड़ा आराम दिया जाए, उस दिन वो घर का भी खाना छक लेता है, खा लेता है, है ना। तो ये वो बात थी। लेकिन यहाँ पर झूठी का अकेले ही रहना और अकेले खुद को खुद से ही प्यार करना, मुझे तो अभी तक वो समझ में आया। कल की शॉपिंग देखकर भी मैं हैरान थी। कल की शॉपिंग में ये था कि आप अगर किसी के साथ गए हो तो भैया किसी की किसी ना किसी की तो परछाई दिखेगी। पहले चांदपुर में जी अपने साथ मेड को लेके जाती थी तो मेड जो है वो कैमरा पकड़ के इसको शूट कर लेती थी, कैप्चर कर लेती थी कि झूठी कहाँ कहाँ जा रही है। झूठी अब हम यहाँ से निकले, अब हम उसमें चले गए, अब यहाँ से निकले हम उसमें चले गए, ठीक है। शोरूम शोरूम कल खेलती रही है, है ना, बस और कुछ नहीं था। लेकिन अगर वाकई में इसकी फ्रेंड्स जो हैं इसके साथ में गई थी तो वो वहीं पे रुक गई थी साड़ी की शॉप पर ही। वो कहती मॉल वॉल तो करा, ठीक है, हम तुम्हें यहीं मिलेंगे। फिर वापस गई, 2-3 साड़ियाँ बांध बांध के देख ली इसने, जो कि इसका शौक़ है। और ये बड़े अच्छे से ट्रायल ट्रायल खेलती हैं, है ना, क्योंकि भाई हम लोग तो अपने लिए भी कुछ लेने जाए ना तो ट्राई रूम में बार बार ट्राई करके थक जाते हैं, लेकिन ये तो भैया बंदी सेल्फियाँ लेते लेते बड़ी खुश रहती है, थकती नहीं है। तो इसका मेरा यही कहना है, इसका खुद से ही खुद को प्यार जताना मुझे तो अभी तक सिर्फ और सिर्फ वही समझ में आया है। मोटू का कुछ नहीं, हाथों में नाम लिख लिया पिया का, है ना, पता नहीं क्या क्या स्टोरी पे शेयर कर रही है, लेकिन पिया है कहाँ, पिया का नाम तूने कहाँ पे गुदवाया वो भी नहीं दिखाया। अगर एक्चुअली में ये बहुत ही प्यार करती है मोटू से, मैं कहती हूँ एक टैटू बना ले, एक टैटू बना ले तू परमानेंट, है ना, वो फिर पता लगेगा हमें कि वाकई में तू मोटू से भी प्यार करती है कि जहाँ खुद को करती है। अगर खुद को करती है तो खुद के नाम का झूठी करके ना अपनी बाजू पे लिखवा ले, और जो मोटू है, मोटू तुम्हारे नाम का गुदवा ले, क्योंकि टैटू, क्योंकि तुम्हारा ही कहना है कि मोटू तुम्हें बहुत प्यार करता है लेकिन जताता नहीं। क्यों नहीं जताते हो मोटू? तो चलिए अब बारी आती है गुलाब सिंह की। पुत्तन के ऊपर मैंने थोड़ी सी बात करी है ना, अभी थोड़ा सा दिमाग में ये आ रहा है कि नन्नू कहता है कि मेरी अगर बीवी ने व्रत नहीं रखा, ठीक है, चाहे हमारा Divorce होने वाला, लेकिन हुआ तो नहीं, क्या मैं खुद के लिए व्रत रख सकता हूँ, ऐसा कुछ है ना।
तो चलिए, नन्नू ने काफ़ी इमोशनल बातें भी करी हैं अपने एपिसोड में, लेकिन ले देकर जो है उसका एपिसोड जो है काफ़ी अच्छा लगा था, हल्का फुल्का। अब बारी आती है गुलाब सिंह की। गुलाब सिंह की एंट्री हो चुकी है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ यहाँ पर कि देखिए गुलाब सिंह के घर पर फर्नीचर की एंट्री हो गई है, वन बाय वन सारा फर्नीचर आ जाएगा। तो ट्रायल की बात मैंने क्या करी थी, चलिए अब उस पर बात करते हैं। तो मैं बताना चाहती हूँ कि देखिए सबसे पहले जो है अंगेजमेंट के बाद या अंगेजमेंट से पहले यहाँ पर आप लोग ये चीज़ को नोट करें या आप लोगों ने किया होगा कि गुलाब सिंह जो है अपनी मॉम इन लॉ के साथ और अपनी होने वाली बेटर हाफ के साथ, फ्योन्सी के साथ ही घूमता नज़र आया है ना गुलाब सिंह। तो वो कौन से ट्रायल चल रहे थे भाई, कौन से ट्रायल चल रहे थे? और कोई अंगेजमेंट से पहले इतना घूम लेता है, अंगेजमेंट के बाद भी इतना घूम लेता है, वो भी हिल स्टेशन। मैंने तो भैया इतनी एडवांस अभी तक फैमिली कोई नहीं देखी। हाँ, जो रिच फैमिलीज़ हैं उनमें ये सब चीज़ें होती हैं, है ना। तो उसमें शायद कहते हैं ना प्री वेडिंग शूट भी जो होता है वो तो आजकल मिडिल क्लास फैमिलीज़ में भी होता है, लेकिन यहाँ पर तो प्री हनीमून कुछ ऐसा तो नहीं हो रहा था, है ना। आ गई ना बात वही। अब ये है कि ट्रायल के लिए अभी उन्होंने स्टार्टिंग में जो भेजा है, कहना तो नहीं चाहिए मुझे, क्योंकि ये हर लड़की का सपना होता है एक, और हर माँ बाप का भी ये सपना होता है कि अपनी बेटी को बेड ज़रूर से ससुराल वालों की ओर से दिया जाता है। जहाँ पर बेड जो है झूठी को भी दिया गया है ना, और वो जो वो पुराने ज़माने का आप लोगों ने भी देखा होगा, झूठी के इन्होंने पहुंचा दिया बिहार में भी, चल अपना सारा सामान उठा और लेके जा यहाँ से। तो इन्होंने झूठी को भी दिया था भाई बेड, नहीं दिया तो पुत्तन को नहीं दिया, ठीक है। और पुत्तन ने अपने पैसों से ही जो सोफ़ा कम बेड खरीदा वहाँ पर जाकर नन्नू के घर पर, तो उसके लिए भी बोल दिया 100 बार, दहेज ले लिया, दहेज ले लिया। भैया लड़कियों ने खुद ही अपने पैसों से खरीदा। और दूसरी बात है, उस लड़की ने नहीं, वो उस समय लड़की नहीं थी आप लोगों की, वो उस समय एक वाइफ थी, ठीक है, और हस्बैंड वाइफ की अंडरस्टैंडिंग से वो लिया गया था, लेकिन इन्होंने दहेज बोला। अब मैं कहती हूँ कि ये दहेज के लोभी बताएं कि आपने बेड लिया, बेड के साथ बाकी एसेसरीज़ भी आएगी, बेड के साथ बेड अपना सोफ़ा भी आएगा, बेड के साथ और भी बहुत कुछ आएगा, क्योंकि घर तो खाली कर दिया था। अब घर को जो सजा लिया है ना टाइलों से, है ना, और नैरोलेक्स से सजा ली हैं दीवारें, ठीक है। अब वहाँ पर एक्चुअली में आज तक इन्होंने एक रोड तक नहीं डलवाई वहाँ पर। वो पर्दे में वो देखो मम्मी जी की सलवार का नाड़ा निकाल कर वो ही पर्दे में उसने लगाकर परोकर उसमें पर्दा टांग रखा था झूठी ने, है ना।
पुत्तन परी के कमरे में जो किचन के साथ में है, तो आप समझ ही गए होंगे। तो अब रोड वगैरह भी लगेंगी, कर्टन वगैरह सब कुछ लगेंगे, है ना। तो ये जो है वो सब कुछ लेकर आएंगी चंपा। तो चंपा जो है अकेली अकेली घर की लड़की है और अकेली ही आगे बहू है, तो भैया कितनी अच्छी किस्मत है। अब बोलो पुत्तन, एक नॉर्मल सी बात है ना, जो तुमने कहा पीछे भी प्यार नहीं मिला बाप का, आगे भी प्यार नहीं मिला बाप का ना, तो यही वो बात है। अच्छा, अब झूठी को पीछे प्यार नहीं मिला बाप का, लेकिन आगे तो प्यार मिला बाप का, तो उसने कौन सी कदर कर ली? वो तो फिर से अपने फादर इन लॉ के कहना नहीं मानती, कितना कुछ वो एपिसोड में बोल जाती है कि उनको अड़ोस पड़ोस से सुनने को मिलता है ना, ये वो बातें हैं। और यहाँ पर देखिए पीछे से प्यार नहीं मिला किसको, ये क्या नाम है इसका, गुलाब सिंह को। लेकिन देखो चंपाकली के फादर कितने प्यारे हैं, कितने समझदार हैं, है ना। वहाँ तो मदर इंडिया को भी बड़े पसंद आ गए उसके फादर, लेकिन दादी पसंद नहीं आए। अब दादी लगाएगी क्लास और दादी अपनी खुंडी से करेगी इनकी सेटिंग, है ना। आने वाले दिनों में पता लगेगा ओके आप लोगों को भी मेरे साथ साथ इनके एपिसोड जो बहुत रंगीन होने वाले हैं ना, वो दादी की खुंडी से रंगीन होने वाले हैं, वो सबकी सेटिंग करेगी। हो सकता है चंपा की दादी या फिर ये मदर इंडिया ये चीज़ बोल दे कि देखो जी हमारे टाइम में, हमारे समय में हनीमून वनीमून कुछ नहीं होते थे भाई, हम तो साथ ही जाएंगे, तुम अपने लिए अलग कमरा ले लेना, हम अपने लिए अलग कमरा ले लेंगे, ऐसा कुछ। अब आप लोगों को मैंने मॉर्निंग के एपिसोड में भी ये बोला था और मुझे बड़ा दुख हुआ, मुझे बहुत फील हुआ यार, व्यूज़ ही नहीं कुछ, आप लोगों को नोटिफिकेशन ही नहीं आई एपिसोड में, है ना, वो मॉर्निंग वाले के। लेकिन मैंने उसमें ये चीज़ क्लियर आप लोगों को की है कि देखिए करवा चौथ तो उन्होंने दे दी, ठीक है, अभी उन्होंने जो गिफ्ट दिए वो गुलाब सिंह ने नहीं दिखाए। क्यों नहीं दिखाए? इन लालची लोगों ने क्यों नहीं दिखाए वो गिफ्ट? और दूसरी बात है, अभी आने वाली है दीपावली, तो वो भर भर के गिफ्ट लेके आएंगे और उनके बनते भी हैं और दिए भी जाते हैं इतने गिफ्ट। और ये पूरा महीना शादी से पहले तक वो इनको गिफ्ट बनाकर भर भर कर देने वाले हैं ना। हो सकता है उसमें मतलब कि 45-55 इंच का वो टीवी भी दे रहे हैं, जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको, है ना। बहुत कुछ देने वाले हैं, मतलब बहुत कुछ। अभी तो आज हल्की सी बात
अभी तो आज हल्की सी बात करी है गाड़ी की गुलाब सिंह ने, हो सकता है आने वाले दिनों में वो गाड़ी भी गिफ्ट दे दें। देखो अगर वो अपनी बेटी की शादी में इतना खर्चा कर रहे हैं, धूमधाम से कर रहे हैं, तो यहाँ पर उसकी दादी ने चंपा की ये भी बोला है कि मैं मतलब कि ज़मीन में अपनी जो भी उनकी, जिसको ये लोग विलेज में बोला जाता है पंजाब में पराली कहते हैं, है ना, तो वो पराली में भी काम, प्याली में पाली में पता नहीं क्या कहते हैं, हम लोग तो ज़मीन ही बोलते हैं, खेत ही बोलते हैं, खेतों में भी काम करते हैं। तो आप सोचिए चंपा वगैरह की खेती भी कितनी ज़्यादा होगी, है ना, ज़मीन वगैरह उनकी काफ़ी है, तो इनको पता है, इसलिए तो इन्होंने इस बार जो है, पिछली बार भी इन्होंने ना तो अपनी खेती में, जो कि छोटे से इनके खेत हैं, लेकिन घर के दाने तो मिल जाते हैं, घर के चावल हो जाते, घर का गेहूं हो जाता, इन्होंने कुछ नहीं बोया, वही घास कचरा, थोड़ी सब्जी वब्जी। अरे सब्जी वब्जी तो आप मार्केट से भी ले सकते हो, लेते ही रहते हो, तो ये चीज़ें क्यों नहीं उगाई? पहले तो यही गुलाब सिंह ये सब चीज़ें करता था ना, और झूठी बोलती हैं हम किसान हैं, हम किसान हैं, झूठी ने ये चीज़ें बोली थी, है ना। लेकिन वो किसान की बेटी को लेकिन गमले के पौधों की देख रेख नहीं आती है करनी। ये लो कर लो बात, है ना। मैंने देखा गुड़हल का पौधा उसका कैसे पीला पड़ रहा है, उसने इतना नहीं किया, गुड़ाई करके उसको पानी वानी अच्छे से दे दो। भैया इतना तो एक जिसको नौ सिखिए को भी आता, हम लोग भी तो अपने घर में कर ही लेते हैं ना, लेकिन नहीं जी। और खेती है, किसान के बेटे हैं, किसान की बेटी, अरे भैया किसान के बेटे ने किसानी वाला काम कहाँ किया? एक अपनी छोटी सी जगह पर हल चला लेना, ट्रैक्टर चला लेना, वो भी छुटकू सा, है ना, तो उसको किसान नहीं कहा जाता, ठीक है। पहले तो ये समझ लो किसान कौन होते हैं, ओके जी। और यहाँ पर चंपा के बहुत सारे खेत खलियान भी होंगे, और चंपा के फादर साहब क्या करते हैं किसी को अभी तक इन्होंने इंट्रोड्यूस नहीं कराया। अगर पता लग जाए कि उसके फादर साहब क्या करते हैं, फिर हम लोग कहें अच्छा इसीलिए चंपा की बातें सुनने को मिल रही हैं इन लोगों को, है ना। अच्छा इसीलिए तो चंपा ने मम्मी जी को ऑन कैमरा बोल दिया, मदर इंडिया को, मम्मी मेरा और आपका इतना तो मजाक बनता है, हालांकि बहू और सास का कभी कोई मजाक नहीं बनता। अब आप बताइए कौन सा रिश्ता है इनका मजाक वाला? कोई नहीं ना, है ना। तो इसलिए उसकी बातें सुनने को इन लोगों को मिल रही हैं और ये सुन भी लेंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि ये वो हैं 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। शायद मैंने कहावत गलत बोल दी है, अब बस आप लोग समझ जाएं कि क्या कहते हैं, अरे भाई कुछ भी कहते हो, चलिए छोड़िए। <laughs> मेरे को कहावत नहीं याद आ रही कि चाहे वो जूते पड़े कुछ पड़े, है ना, फिर भी कहेंगे खाएंगे उसी के, है ना, ऐसे ही कुछ था एक कहावत, मुझे याद नहीं आ रही। लेकिन चंपाकली की बातें इनको सुनने को मिलेंगी। चंपाकली जो है वो खाना वाना नहीं बनाएगी, कुछ नहीं करेगी वो काम, ये झाड़ू पोछा तो वो बिल्कुल भी कभी भी नहीं करेगी। अच्छा जी सुन लो, इनके घर मेड लग गई हैं। अब सब लोगों ने बोला कि ये उस चाची को क्यों नहीं लेके गए, उस चाची को क्यों नहीं लेके गए। भैया वो चाची कज़न चाची हैं, वो और घरों में भी काम करती हैं, ठीक है। देखिए हर परिवार में ज़रूरी नहीं कोई अमीर है कोई गरीब होता ही है, है ना। लेकिन देखिए वो अपनी मेहनत की खाते हैं, है ना, तो वो इनके घर भी काम करेंगे तो ये पैसे ले देते हैं उसको, है ना। तो पुतन परी भी कहीं ना कहीं उसकी हेल्प करती है उनकी, और जो गुलाब सिंह है वो भी हेल्प करता है। लेकिन जब जब झूठी हेल्प करेगी ना, वो आपको ऑन कैमरा देखने को मिल जाएगा। अब आपको सारी स्टोरी क्लियरली समझ में आ गई होगी कि दहेज की स्टार्टिंग हो चुकी है। दहेज को शुभ दिन एक मंगवा लिया गया है अभी तक जो फर्नीचर का, एक फर्नीचर पहुंच चुका, जाने की बेड, बाकी एसेसरीज सारी बाद में आएगी। शुभ दिन इसलिए मंगवा लिया गया है कि हमेशा ही घर भरा पूरा रहे।
तो चलिए जी, मोटू बिटिया ने लालचीपन की लिख दी है स्क्रिप्ट। तो आज का वीडियो मेरा यहीं तक, मिलती हूँ कल एक अच्छे से एपिसोड के साथ, जिसको मैं आज रात में ही बना लूँगी क्योंकि कल है करवा चौथ, लेकिन अपनी पंचायत बंद नहीं होनी चाहिए। मिलती हूँ कल एक अच्छे से एपिसोड के साथ, जब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें।
क्योंकि आप हो तो हम हैं।